आज का फ्रेज है what I am trying to say. इसका मतलब होता है मेरे कहने का मतलब है या मैं जो कहना चाह रहा हूँ या चाह रही हूँ। आइए एग्जांपल्स लेते हैं और बोलने की प्रैक्टिस करते हैं। मेरे कहने का मतलब है कि हमें एक टीम के रूप में मिलकर काम करने की ज़रूरत है। What I am trying to say is that we need to work together as a team. यह समझना आवश्यक है कि मैं परियोजना के महत्व के बारे में क्या कहना चाह रहा हूँ। It's essential to understand what I'm trying to say about the project's importance. मैं जो कहना चाह रहा हूँ वह यह है कि इस स्थिति में ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। What I'm trying to say is that honesty is the best policy in this situation. कृपया निर्णय लेने से पहले मैं जो कहना चाह रहा हूँ उसे ध्यान से सुनें। Please listen carefully to what I am trying to say before making a decision. मेरे कहने का मतलब है कि जब तक संभव हो हमें इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए। What I am trying to say is that we should seize this opportunity while we can. तो उठाने के लिए हमने यहाँ पे english यूज की है सीज। हो सकता है कि मैं इसे ठीक से ना समझ पाऊं, लेकिन मैं जो कहना चाह रहा हूँ वह यह है कि हमें बदलाव की ज़रूरत है। I might not be explaining it well, but what I am trying to say is that we need a change. मैं एक उदाहरण से स्पष्ट करना चाहता हूँ कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। Let me clarify what I am trying to say with an example. मेरे कहने का मतलब है कि हमें अपने दीर्घकालिक लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। What I am trying to say is we need to focus on our long term goals. तो यहाँ पे दीर्घकालिक हो गए लॉन्ग टर्म और लक्ष्य हो गए आपके गोल्स। संक्षेप में मेरे कहने का मतलब है कि हमें सुरक्षा को प्राथमिकता देनी चाहिए। In a nutshell, what I'm trying to say is that we should prioritize safety. तो प्राथमिकता की english हो गई यहाँ पे प्रायोरिटाइज, सुरक्षा की english हो गई सेफ्टी और संक्षेप की english हो गई नटशेल। संक्षेप में मेरे कहने का मतलब है कि संचार किसी भी रिश्ते में महत्वपूर्ण है। To sum it up, what I'm trying to say is that communication is key in any relationship. तो संचार की english हो गई यहाँ पे कम्युनिकेशन, संक्षेप की english हमने यहाँ पे ली है sum up. If you really like this video, could you please hit the like button and subscribe my channel? Thanks for watching. I'll see you in the next video. Bye for now. Take care.